हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel digital study one में। और आज की इस वीडियो में हम लोग वर्गमूल निकालना वो भी भाग विधि से सीखने वाले हैं। देखिए, बहुत सारे बच्चे वर्गमूल भाग विधि से नहीं निकाल पाते हैं, इसलिए आज की इस वीडियो में हम बहुत ही आसानी से वर्गमूल भाग विधि से निकालना सिखाने वाले हैं। देखिए, बहुत सारे बच्चों का क्वेरीज रहता है कि ये भाग कितने बार में जाएगा, ये संख्या कितनी बार में कटेगी। आज की इस वीडियो में सब कुछ क्लियर करा देने वाला हूँ, आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप तुरंत पता कर सकते हैं कि भाग कितने बार में जाएगा या संख्या कितनी बार में कटेगी। तो बस इस वीडियो पर एंड तक बने रहिएगा और चैनल पर है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए हमारा क्या है, पहला वर्गमूल निकालना है चौवालीस नवासी का। तो देखिए इसका वर्गमूल निकालना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एक लाइन ऐसे ड्रॉ करेंगे। देखिए ऐसे करके एक लाइन ड्रॉ करेंगे, इस तरह से एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब इसके अंदर वो संख्या लिख देंगे, ये जो संख्या है उसको लिख देंगे, क्या है फोर फोर एट नाइन। अब देखिए उसके बाद क्या करना होता है, ध्यानपूर्वक देखिएगा वरना आप मिस्टेक कर जाएंगे कहीं ना कहीं। देखिए इस साइड से, इस साइड से जो दायां साइड होता है उस साइड से दो दो संख्या का पेयर बनाना है। तो देखिए ये दो संख्या हो गया, ये दो संख्या हो गया, अब तो कोई संख्या बची ही नहीं है तो अब इतना ही रहने देंगे। ओके, अब देखिए अब क्या करेंगे, ये दो संख्या का तो पेयर लग गया। तो देखिए अब यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर जहाँ से भाग करना है वहाँ पर एक ऐसी संख्या लेंगे जिसका वर्ग करने पर या तो चौवालीस आ जाए या तो चौवालीस से कम आ जाए। तो आइए संख्या लेते हैं। तो दो का वर्ग करेंगे तो दो दूनी का चार हो जाएगा, यानी कि नहीं आ रहा है चौवालीस, अभी तो बहुत कम आ रहा है। तीन का करेंगे तीन तीन का नौ हो जाएगा, चार का करेंगे चार चौका सोलह हो जाएगा, पाँच का करेंगे पाँच पंचे पच्चीस हो जाएगा, और छः का करेंगे तो छः छः के छत्तीस हो जाएगा, और सात का करेंगे सात सत्ते उनचास हो जाएगा। यानी कि सात बार में सात का यदि वर्गमूल होगा तो इससे अधिक हो जाएगा, यानी कि अब छः का ही वर्गमूल इतना आ जा रहा है, छः छः का छत्तीस आ जा रहा है, यानी कि छः बार में, और यहाँ पर भी एक छः लिख देंगे और एक ऊपर छः लिख देंगे। ओके, अब फिर ऐसे कर देंगे। अब देखिए ये छः में छः से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। अब चौवालीस में से छत्तीस को घटाएंगे तो देखिए चार में से छः घटाएंगे तो नहीं घटेगा, तो चौदह में से छः घटेगा तो आठ बचेगा, और यहाँ पर कुछ नहीं कट जाएगा। अब देखिए इसको क्या करते हैं, इसको जोड़ देते हैं, इसको जोड़ देते हैं, छः छः कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। अब देखिए अब जो ऊपर से संख्या उतरेगी, आप नॉर्मल भाग करते होंगे तो उसमें एक एक संख्या उतारते होंगे, लेकिन इसमें अलग है। ये जो ऊपर से ये संख्या उतरेगी ये साथ ही में उतरेगी, दो ही नहीं उतरेगी। तो ये देखिए ये जो दो का पेयर बना हुआ है दोनों संख्या यहाँ पर आ जाएगी, यानी कि आठ और नौ ये आ जाएगा यहाँ पर। अब देखिए अब क्या करेंगे कि अब कितने बार भाग जाएगा, तो देखिए अब आपको तो पता नहीं चलेगा, ऐसे हमने बताया पहले वीडियो में कि हम आपको एक ट्रिक बताने वाले हैं। अब देखिए ऐसे तो देखने में आपको पता ही नहीं चलेगा कि कितने बार भाग जाएगा। तो देखिए क्या करना है, इधर से जो है इस साइड से एक संख्या बंद कर देना है, एक संख्या को बंद कर देना है और इस साइड कुछ भी नहीं करना है, इस साइड एक भी संख्या बंद नहीं करना है। देखिए इधर से अगर आप दो बंद करते हैं, इस इधर से आप दो बंद करेंगे तो इधर से एक बंद करेंगे, लेकिन हम इधर से एक बंद कर रहे हैं और इधर से एक भी नहीं। तो देखिए अब इधर कितना बचा, ट्वेल्व बचा, और यहाँ की यहाँ क्या बचा, एटी एट बचा। तो अब बारह का ऐसा पहाड़ा पढ़िए या तो अट्ठासी आ जाए या तो अट्ठासी से कम आ जाए। तो पढ़िए बारह का बारह, बारह दून चौबीस, बत्ती छत्तीस, बचौक अड़तालीस, बारह पाँच साठ, बछक बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, यानी कि कितने बार जाएगा, सात बार जा रहा है तो चौरासी आ जा रहा है। और अगर आठ बार ले जाएंगे तो अधिक हो जाएगा, यानी कि कितने बार जाएगा, सात बार में जाएगा। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, ऊपर सबसे पहले सात लिख देंगे। ओके, आप देखिए यहाँ पर भी क्या लिखेंगे, सात लिखेंगे। इसके बगल में जितने बार जाता है वहाँ पर लिख देते हैं। फिर यहाँ पर भी क्या लिखेंगे, सात लिख देंगे। आप देखिए अब इसका इसका गुणा कीजिए, सात सात उनचास, और कितना हो जाएगा, हाँ, कैरी हमारा कितना गया, चार गया। अब सात दूनी का चौदह हो जाएगा, चौदह चार कितना हो जाएगा, अट्ठारह, अट्ठारह का आठ हो जाएगा। अब फिर देखिए अब सात में एक से गुणा करेंगे तो सात में एक से गुणा करेंगे तो सात एकम सात, और एक जो कैरी था उसको जोड़ देंगे, यानी कि कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। अब इसको क्या करते हैं कि जोड़ देते हैं, तो सात दूनी का यानी कि सात सात कितना हो जाएगा, चौदह, और दो आएगो कितना हो जाएगा, तीन, और यहाँ पर एक है तो एक हो जाएगा। अब देखिए अब ये कट जाएगा, या नौ नौ कट जाएगा, आठ में से आठ जाएगा, ये भी कट जाएगा और ये भी कट जाएगा, कुछ नहीं बचेगा। तो देखिए हमारा वर्गमूल क्या हुआ, वर्गमूल हम लिखेंगे वर्गमूल बराबर वर्गमूल बराबर प्लस माइनस सिक्सटी सेवन, ये आंसर हो जाएगा। ओके, आप देखिए एक और क्वेश्चन हमने लिया है जिसको सॉल्व कराएंगे, जिससे आपको और भी अच्छे तरह से वर्गमूल निकालना आ जाएगा। तो देखिए एक क्वेश्चन है हमारा, तो सबसे पहले हमने बताया कि आपको एक ऐसा घेरा बना देना है कुछ इस प्रकार से। ओके, और उसके बाद जो इसके अंदर क्या करना है कि जो ये संख्या है उसको लिख देना है, कितना है, four nine two eight four. Okay, अब इस संख्या को हमने लिख दिया। उसके बाद क्या करते हैं कि इस साइड से यानी कि राइट साइड से दो दो संख्या का पेयर बनाते हुए इधर तक आते हैं। तो देखिए इधर से दो का पेयर बनाएंगे, फिर दो का पेयर बनाएंगे, और ये एक है तो इसका पेयर नहीं बनेगा। ओके, तो इसको वैसे ही छोड़ देंगे। अब देखिए अब ये यहाँ पर क्या है, चार है। अब एक ऐसी संख्या लीजिए जिसका वर्ग करने पर या तो चार आ जाए और या तो चार से कम आ जाए। तो कीजिए एक का वर्ग करेंगे तो एक ही हो जाएगा, दो का करेंगे तो दो दूनी का चार हो जाएगा, यानी कि दो है वो हमारी संख्या क्या है, दो है।
दो गुणे दो, ये नीचे भी दो लिख देते हैं और उसके बाद यहाँ पर भी क्या लिखते हैं, दो लिख देंगे। आप देखिए दो का गुणा दो से करेंगे तो दो दूनी का चार हो जाएगा और चार में से चार यहाँ पर घट जाएगा तो क्या हो जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा। अब देखिए इसको क्या कहते हैं कि इसको जोड़ देते हैं तो दो और दो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब देखिए अब ऊपर से क्या उतारेंगे, ऊपर से ये जोड़ा लगा हुआ है तो ये दोनों संख्या क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो ये ऊपर से क्या उतर गया, नाइन्टी टू उतर गया। तो देखिए अब क्या करेंगे, अब हमने पहले ही बताया था कि इधर से एक ढक लेंगे और इधर से एक भी नहीं ढक लेंगे। तो ऐसे करके हम पता लगा सकते हैं कि हमारा भाग कितने बार जाएगा। तो देखिए इधर से एक बंद कर लेते हैं और इधर से एक भी नहीं बंद करेंगे, यानी कि चार का ऐसा टेबल पढ़िए कि या तो नौ आ जाए या तो नौ से कम आ जाए। तो पढ़िए चार का चार, चार दूना आठ और चार तिया बारह, यानी कि तीन बार जा रहा है तो अधिक हो जा रहा है, यानी कि दो बार जाएगा। तो दो बार इधर यहाँ पर लिख देंगे दो और यहाँ पर भी दो और नीचे भी क्या लिख देंगे, दो लिख देंगे। आप देखिए अब ये दो और दो जोड़ देंगे, दो दो चार हो जाएगा और ये चार ऐसे ही रह जाएगा। अब देखिए अब क्या करेंगे, इस दो का गुणा इस दो से करेंगे, दो दूनी का चार हो जाएगा। अब फिर चार में दो से गुणा करेंगे, चार दूनी का आठ हो जाएगा। अब इसको क्या करते हैं, घटा देंगे। तो देखिए यहाँ पर तो दो में से चार घटाएंगे तो दो में से चार तो घटेगा नहीं, तो एक कैरी लेंगे तो बारह में से चार जाएगा तो आठ, और यहाँ पर आठ में से आठ जाएगा कुछ भी नहीं बचेगा। अब देखिए यहाँ तक तो खेल खत्म हो गया। अब क्या बचा है, एटी फोर बचा है, यानी कि दो का पेयर लगा हुआ है यहाँ पर, तो ये दोनों संख्या कहाँ जाएगी, नीचे आ जाएगी, यानी कि यहाँ पर एटी फोर आ जाएगा। थोड़ा इसको बढ़ा लेते हैं। अब देखिए क्या करेंगे, अब क्या हमने पहले ही बताया था कि इधर से एक बंद कर लेंगे तो इधर से एक भी नहीं बंद करेंगे। ऐसे करके देखिए ये आपका पता चल जाएगा कि कितने बार भाग जाएगा। तो देखिए इधर से हम एक बंद कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही आसान ये ट्रिक हमने खुद से बनाया हुआ है। देखिए इधर से एक बंद कर लेंगे और इधर से एक भी नहीं बंद करेंगे। ओके, तो देखिए ये चौवालीस है, चौवालीस में चौवालीस से भाग कीजिए अट्ठासी में, इधर एक हमने बंद कर लिया तो कितना बचा, अट्ठासी बचा। तो चौवालीस से अट्ठासी में भाग करेंगे तो कितने बार जाएगा, चौवालीस से अट्ठासी में भाग करेंगे तो दो बार जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, दो लिख देंगे, और उसके बाद यहाँ पर भी दो लिख देंगे और नीचे भी दो लिख देंगे। आप देखिए अब दो का गुणा दो से करिए तो दो दूनी का कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। फिर चार में दो से गुणा कीजिए, चार दूनी का आठ हो जाएगा। फिर दो में चार से कीजिए, दो चौका आठ हो जाएगा। अब इसको क्या करेंगे कि इसको जोड़ देते हैं, तो जोड़ दीजिए, दो दो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, और चार वह है तो चार लिख देंगे, फिर यहाँ पर चार है तो चार लिख देंगे। अब देखिए ये चार में से चार को यहाँ पर घटाएंगे तो ये तो कुछ भी नहीं बचेगा, और आठ में से आठ भी घटेगा तो कुछ भी नहीं, ये भी कुछ भी नहीं बचेगा। ओके, तो देखिए ऐसे करके आप बहुत ही आसानी से वर्गमूल निकाल सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो अपने भाई का चैनल है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलता हूं आपको इस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।